हेलो दोस्तों, I am Ghulam Nabi और आज मैं आपको सिखाने वाला हूं interested का प्रयोग, कैसे अपने स्पीकिंग में अच्छे तरह से interested का प्रयोग कर सकें। इंटरेस्ट का माना होता है रुचि या दिलचस्पी। जैसे आपने कहा कि मुझे राजू से बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं है, कोई रुचि नहीं है। इसको इंग्लिश में हम कैसे कहने वाले हैं इस तरह के सेंटेंस को, आज हम इस GRAMMAR को सीखने जा रहे हैं। पहले हम स्ट्रक्चर को समझते हैं कि सबसे पहले आप सब्जेक्ट use करने वाले हैं और सब्जेक्ट के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब is या I am या आर प्रयोग करने वाले हैं। उसके बाद आप interested लाएंगे और इंटरेस्ट के बाद हमेशा इन प्रयोग करने वाले हैं, प्लस V4 यानी वर्ब की फोर्थ फॉर्म प्रयोग करेंगे। लास्ट में आपका ऑब्जेक्ट और अगर कुछ होगा तो अदर आप लिख लेंगे। एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मैंने कहा कि मुझे तुमसे बात करने में रुचि है, तो कहेंगे I am interested in talking to you. यदि हमको निगेटिव कहना है तो आपको पता होना चाहिए कि हेल्पिंग वर्ब के बाद में हम हमेशा नॉट लगाते हैं। जैसे मुझे आपसे बात करने में रुचि नहीं है, I am not interested in talking to you. मुझे इंग्लिश सीखने में दिलचस्पी है, तो आप कैसे बोलने वाले हैं, I am interested in learning English. मुझे तुम्हारे साथ जाने में रुचि है, I am interested in going with you. और नेगेटिव क्या बोलेंगे, I am not interested in going with you. मुझे इंग्लिश सीखने में रुचि है, I am interested in learning English. तो आपने कहा कि I am interested in learning English. चलिए हम सब्जेक्ट को बदल करके देखते हैं ताकि आपके लिए आसान हो जाए। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में जैसे आपने कहा कि राजू को इंग्लिश सीखने में रुचि है, तो आप कहेंगे Raju is interested in learning English. अगर आप सब्जेक्ट के जगह पे, नाउन के जगह पे प्रोनाउन use करते हैं तो आप इस तरह से कहेंगे he is interested in learning English. अगर कोई लड़की है, हमने कहा सीता को अंग्रेजी सीखने में रुचि है, तो आप बोलेंगे Sita is interested in learning English. यदि आप उसका नाम नहीं लेते हैं तो सीता को हटा करके आप कहेंगे she is interested in learning English. आपने देखा कि ही और शी के साथ में is use हो रहा है, अगर कोई सिंगल नाम है तो भी use हो रहा है। आई के साथ में जैसे आपने देखा कि आई के साथ में हमने I am use किया है। चलिए हम अब आर का प्रयोग समझते हैं। जैसे हमने कहा कि तुम्हें मुझसे बात करने में रुचि नहीं है, you are not interested in talking to me. या हमने कहा तुम्हें मुझसे बात करने में रुचि है, you are interested in talking to me. उन्हें क्रिकेट खेलने में रुचि नहीं है, आप कहने वाले हैं they are not interested in playing cricket. अगर उन्हें रुचि है तो आप कहेंगे they are interested in playing cricket. हमें वहां जाने में कोई रुचि नहीं है, we are not interested in going there.
या हमें वहां जाने में रुचि है तो आप कहेंगे we are interested in going there. तो ये आपका Present का दोस्तों रूल था कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपने is M R use कर लिया, फिर interested के बाद में इन आपने कहा, वर्ब की फोर्थ प्लस आपने ऑब्जेक्ट कहा। और इस सेंटेंस को हम छह तरीके से बना सकते हैं। चलिए हम एक examples से आपको समझाते हैं। जैसे उसे क्रिकेट खेलने में रुचि है तो आप कहेंगे he is interested in playing cricket. यदि आपको कहना है कि उसे क्रिकेट खेलने में रुचि नहीं है तो आप कहेंगे he is not interested in playing cricket. और अगर आप इंट्रोगेटिव या प्रश्न में बनाना चाहते हैं तो आप कहेंगे is he interested is playing cricket. तो आपने कहा is he interested in playing cricket. तो इंट्रोगेटिव कोई भी GRAMMAR को बनाते हैं तो हम हेल्पिंग वर्ब को स्टार्टिंग में लाते हैं। चौथा स्टेप में क्या उसे क्रिकेट खेलने में रुचि नहीं है, is he not interested in playing cricket. पांचवा स्टेप क्वेश्चन वर्ड के साथ में कहते हैं उसे क्रिकेट खेलने में क्यों रुचि है, why is he interested in playing cricket. और उसे क्रिकेट खेलने में रुचि क्यों नहीं है, why is he not interested in playing cricket. दोस्तों ये तो GRAMMAR आपका था कि छह तरीके से कैसे बनाएंगे। यदि आप अपने पार्टनर से इंग्लिश स्पीकिंग कर रहे हैं तो आपको क्वेश्चन आंसर में करना है। चलिए मैं आपको उसका भी ट्रिक आपको समझाता बताता चलूं। जैसे हमने कहा ये बताइए क्या आपको इंग्लिश सीखने में रुचि है, हमारा क्वेश्चन हो जाएगा are you interested in learning English. अगर है तो आप कहेंगे yes I am interested in learning English. अगर आपको नहीं है तो आप कहेंगे no I am not interested in learning English. क्या आपको मुझसे बात करने में रुचि है, are you interested in talking to me. अगर हाँ में आपका आंसर है तो आप बोलेंगे yes I am interested in talking to you. अगर आपको रुचि नहीं तो बोलेंगे no I am not interested in talking to you. हमने कहा आप कोई जॉब कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, तो हमने कहा भाई क्या तुम्हें जॉब करने में दिलचस्पी है। मेरा क्वेश्चन हुआ are you interested in doing job. अगर आपका हाँ में है तो आप कहेंगे yes I am interested in doing job. अगर आपको रुचि नहीं तो बोलेंगे no I am not interested in doing job. मुझे
Use of interested, interested का माना होता है रुचि या दिलचस्पी, लेकिन इस GRAMMAR को आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ Past के बारे में। तो जैसे आपने कहा सर मुझे इंग्लिश सीखने में रुचि थी, तो इसको आप इंग्लिश में कैसे करने वाले हैं। जो भी आपका Past के समय में किसी चीज़ में रुचि थी, दिलचस्पी थी, ऐसे GRAMMAR अगर आपको नहीं पता है तो हमारे वीडियो पे बने रहिएगा, मैं आपको इसी वीडियो में सारा कुछ सिखा देने वाला हूँ। Please don't skip this one, आप लास्ट तक और देखते रहिएगा। तो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा, सबसे पहले आप सब्जेक्ट लाएंगे और सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर होगा तो उसके साथ में आप वाज लगाने वाले हैं, यानी ही, she, it या फिर आई के साथ में वाज प्रयोग करेंगे। और साथ ही में अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल हो जाएगा तो उसके साथ में वर use करने वाले हैं, यानी प्लूरल में you, they, we या कोई प्लूरल नाउन हो जाएगा तो आप वर प्रयोग करने वाले हैं। फिर आप interested का वर्ड लेकर के आएंगे और इंटरेस्ट के बाद में हमेशा इन लगाएंगे। फिर आपका हो जाएगा वर्ब की फोर्थ फॉर्म प्लस आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा। चलिए हम इसको एग्जाम्पल से समझते हैं साथियों।
आपने कहा सर मुझे जॉब करने में रुचि थी, तो आप कहेंगे I was interested in doing job. यदि आपको रुचि नहीं थी तो आपको पता है वाज या वर के बाद में नॉट लगा देंगे, आपका सेंटेंस निगेटिव में हो जाएगा। मुझे जॉब करने में रुचि नहीं थी, I was not interested in doing job. मुझे उससे बात करने में रुचि थी, I was interested in talking to her. आपने कहा कि मुझे उसे बात करने में रुचि नहीं थी, I was not interested in talking to her. हमने कहा मुझे आपसे मिलने में रुचि थी लेकिन आप तो मिले ही नहीं। I was interested in meeting you but you did not meet me, लेकिन आपने मुझसे मुलाकात नहीं की। या आपने कहा कि देखिए मुझे आपसे मिलने में रुचि नहीं थी, I was not interested in meeting you. मुझे तुम्हारे साथ जाने में रुचि थी, I was interested in going with you. अगर आपको नहीं तो क्या बोलेंगे आप? हाँ, नॉट लगाने वाले हैं, आप बोलेंगे I was not interested in going with you. तो इस तरह से आप अफर्मेटिव और नेगेटिव सेंटेंस को बना सकते हैं, जिस भी चीज में आपकी रुचि थी या रुचि नहीं थी। मुझे उम्मीद है कि आपके बड़े लिए आसानी ग्रामर हो रहा होगा। तो इस तरह से आप इसको प्रयोग करने वाले हैं। और इसको अगर आप एक को 6 तरीके से बनाना चाहते हैं तो आपको examples में आपको समझाता चलो। जैसे आपने कहा कि उसे इंग्लिश बोलने में रुचि थी, he was interested in speaking English. यदि आप ना में कहते हैं तो क्या कहेंगे? He was not interested in speaking English. अगर आप प्रश्न करते हैं, सवाल करते हैं, तो कोई भी ग्रामर आपको सिखाया जाए, आपको हेल्पिंग वर्ब को पहले रखेंगे और आपका इंट्रोगेटिव बनके तैयार हो जाएगा। तो आप यूं कहने वाले हैं was he interested in speaking English. और चौथा सेंटेंस, क्या उसे इंग्लिश बोलने में रुचि नहीं थी? Was he not interested in speaking English. उसे अंग्रेजी बोलने में क्यों रुचि थी? अगर आप क्यों कहना चाहते हैं तो सबसे पहले आप क्वेश्चन वर्ड को रखेंगे, तो आप कहेंगे why was he interested in speaking English, और उसे अंग्रेजी बोलने में रुचि क्यों नहीं थी? आप कहने वाले हैं why was he not interested in speaking English. ये साथियों तो हो गया आपका ग्रामर, लेकिन अगर आप स्पीकिंग कर रहे हैं, आप फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, तो उसके लिए आप स्टेप करना रहेगा कि क्वेश्चन आंसर इसको कहना रहेगा। जैसे कि मैंने कहा कि क्या तुम्हें बसंती से मिलने में रुचि थी? Were you interested in meeting Basanti? अगर हाँ में है तो बोलेंगे yes I was interested in meeting Basanti, लेकिन वो मुझसे मिली नहीं, but she did not meet me. यदि आप कहना चाहते हैं कि मुझे बसंती से मिलने में रुचि नहीं थी, तो आप बोलेंगे I was not interested in meeting Basanti. मुझे उसके साथ बैठने में रुचि थी, I was interested in sitting with him या विद हर।
अगर आपने कहा कि मुझे तुम्हारे साथ जाने में रुचि थी तो आप क्या बोलेंगे, I was interested in going with you. लेकिन अगर इसको हम क्वेश्चन में करते हैं कि क्या तुम्हें मेरे साथ जाने में रुचि थी, were you interested in going with me, अगर हाँ है तो मैं बोलूंगा yes I was interested in going with you, या ना हमने कहा no I was not interested in going with you. तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा क्वेश्चन आंसर करने में। मुझे उम्मीद है GRAMMAR आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और आज मैं आपको सिखाऊंगा interested जो कि फ्यूचर के GRAMMAR में है। जैसे हमने कहा आप मेरे साथ मुंबई चलिएगा और मेरे साथ जॉब करिएगा, तो आपने कहा देखिए मैं वहाँ चला तो जाऊँगा लेकिन मुझे मुंबई में जॉब करने में रुचि नहीं होगी। हमने कहा कि चलिए दोस्त की पार्टी में, और हमने कहा देखिए मैं जाना नहीं चाहता उसकी पार्टी में क्योंकि हमारी उसे बनती नहीं है और मुझे उसे बात करने में कोई रुचि नहीं होगी, प्लीज़ मुझे मत ले जाइएगा। तो यदि आप ऐसे सेंटेंस को अपने बातचीत में प्रयोग करना चाहते हैं, अपने स्पीकिंग में use करना चाहते हैं, तो गुलाम नबी सर आपका हेल्प करने जा रहे हैं। इसका स्ट्रक्चर ये हो जाएगा कि सबसे पहले आप सब्जेक्ट लाने वाले हैं और सब्जेक्ट के बाद में आप लाएंगे will be, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, will be या शैल बी। लेकिन आप जानते हैं कि आई वी के साथ में शैल बताया तो जाता है, लेकिन स्पोकन में कोई भी सब्जेक्ट होता है सब में हम will be ही प्रयोग करने वाले होते हैं। और फिर आपका interested in लाएंगे, वर्ब की फोर्थ फॉर्म प्लस आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा। जैसे हमने कहा कि मुझे सलमान खान के साथ बात करने में रुचि होगी, तो आप कहेंगे I will be interested in talking to Salman Khan. या हमने कहा मुझे सलमान से बात करने में रुचि नहीं होगी, आप बोलने वाले हैं I will not be interested in talking to Salman Khan. मुझे उससे मुलाकात करने में रुचि होगी, I will be interested in meeting him. मुझे उसे मुलाकात करने में रुचि नहीं होगी, I will not be interested in meeting him. हमने कहा कि चलिए अंग्रेजी का बड़ा दौर चल रहा है और चलिए वहाँ पे global spoken English Ghulam Nabi sir के कोचिंग में ज्वाइन कर लेते हैं। तो आपने कहा कि हाँ हाँ चलिए मुझे अंग्रेजी सीखने में रुचि होगी, मैं क्लास करूँगा, तो I will be interested in learning English. मुझे लोगों की सहायता करने में रुचि होगी, हाँ अगर मेरे पास पैसा आ जाता है तो क्यों नहीं भाई, मुझे लोगों की सहायता करने में रुचि होगी, I will be interested in helping the people. और हमने कहा कि वो इस तरह का व्यक्ति भैया उसे तो लोगों की सहायता करने में रुचि नहीं होगी, he will not be interested in helping the people. तो आप इसमें क्या देख रहे हैं कि आपकी जो भविष्य काल में किसी चीज में रुचि या दिलचस्पी होगी, उसमें हमने कहा कि चलिए मैं वहां पे जॉब करते हैं, तो आपने कहा ठीक है मुझे को यहाँ जॉब करने में रुचि तो नहीं होगी, I will not be interested in doing job here, but let's go to कहीं पर भी चले, जैसे कि दिल्ली, हाँ मुझे दिल्ली में जॉब करने में रुचि होगी, I will be interested in doing job in Delhi. तो इस तरह से आपका फ्यूचर का दोस्तों GRAMMAR हो जाएगा। और हम आपको एक 6 तरीके से बता देते हैं जिससे आपके GRAMMAR आपका ठीक हो जाए, फिर किस तरह से हम स्पीकिंग में इसको बात करने वाले हैं। जैसे आपने कहा कि उसे खाना पकाने में रुचि होगी, तो आप कहने वाले हैं he will be interested in cooking the food. और सेकेंड सेंटेंस, उसे खाना पकाने में रुचि नहीं होगी, he will not be interested in cooking the food. क्या उसे खाना पकाने में रुचि होगी? Will he be interested in cooking the food. और क्या उसे खाना पकाने में रुचि नहीं होगी? Will he not be interested in cooking the food. उसे खाना पकाने में क्यों रुचि होगी? Why will he be interested in cooking the food? उसे खाना पकाने में क्यों रुचि नहीं होगी? Why will he not be interested in cooking the food? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा 6 तरीके से समझ लेने से GRAMMAR आपका ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर आपको स्पीकिंग करनी है तो आपको क्वेश्चन आंसर भी अपने साथी से, पार्टनर से करना जरूरी है। तो जैसे हमने आपसे क्वेश्चन किया कि मैं आपको चलिए नौकरी पे लगवा देता हूं, लेकिन बताइए क्या तुम्हें नौकरी करने में रुचि होगी? मेरा क्वेश्चन हो जाएगा will you be interested in doing job? अगर हाँ में कहना है तो आप कहेंगे yes I will be interested in doing job, हाँ मुझे जॉब करने में रुचि होगी। तो आपने क्या कहा, क्वेश्चन हुआ कि will you be interested in doing job? अगर हाँ में है तो yes I will be interested in doing job, अगर ना में है तो बोलेंगे no I will not be interested in doing job. साथियों इस तरह हमने कहा कि क्या कोहली को क्रिकेट खेलने में रुचि होगी? Will Kohli be interested in playing cricket? Yes Kohli will be interested in playing cricket. या आपने कहा कि Kohli will not be interested in playing cricket. क्या अनुष्का को गाना गाने में रुचि होगी? Will Anushka be interested in singing a song? अगर हाँ में है तो बोलेंगे yes Anushka will be interested in singing a song. Will you be interested in learning English? Yes I will be interested in learning English. अगर आप सचमुच में अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो इस तरह से हमारे वीडियो को फॉलो करते रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे। Thank you for watching everyone, good bye.